Hello friends, welcome back to my channel NITU'S COOKING HUB. आज मैं आप लोग के लिए लेके आई हूँ सूजी और आलू से बनने वाले एक ऐसे नाश्ते की रेसिपी जो हेल्दी तो है ही, टेस्टी भी है। आप इस नाश्ते को बिना तेल के भी बना सकते हैं और आप चाहें तो इसे फ्राई करके भी खा सकते हैं। तो चलिए इस रेसिपी को बनाते हैं। नाश्ता बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है आधा कप सूजी। तो यहाँ पे मैंने ये बारीक वाली सूजी ली है। अगर आपके पास मोटी वाली सूजी है तो उससे भी आप इस नाश्ते को बना सकते हैं। और सूजी को अभी मैंने डाल दिया है एक बाउल में। साथ में मैंने यहाँ पे लिया है आधा कप बेसन। सूजी और बेसन को नापने के लिए आप कोई भी कटोरी सेट कर लें। और यहाँ पे सूजी और बेसन साथ में मैंने डाल दिया है और इसे मैंने एक बार अच्छे से मिक्स कर लिया है। और अभी इस टाइम पे मैंने लिया है एक कप पानी। थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे। बहुत ज़्यादा पानी आपको एक साथ नहीं डालना है। इस मिश्रण को हमें गाढ़ा ही रखना है। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड, मैंने एक कप पानी लिया था जिसमें से थोड़ा सा पानी बच गया है। अगर ज़रूरत पड़ेगा तो हम इसे बाद में इस्तेमाल में लाएंगे। तो यहाँ पे देखिए ये सारी चीज़ें मिक्स हो चुकी है। तो इस टाइम पे हम कुछ सब्जियां ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मैंने एक छोटे साइज़ का प्याज बारीक टुकड़ों में कट करके डाला है। साथ में एक छोटे साइज़ के टमाटर को भी मैंने छोटे टुकड़ों में कट करके डाला है। एक मीडियम साइज़ के आलू को ग्रेट करके डाला है। आलू के छिलके को निकाल के बारीक वाले ग्रेटर से मैंने इसे ग्रेट कर लिया था। उसके बाद इसे अच्छे से दो से तीन बार धो ले ताकि सारा स्टार्च निकल जाए और सारा पानी निचोड़ के निकालने के बाद ही आप नाश्ते में इसे ऐड करें। साथ में मैंने दो से तीन लहसुन की कलियों को ग्रेट करके ऐड किया है। एक इंच अदरक के टुकड़ों को भी मैंने ग्रेट करके डाला है। आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर ऐड किया है। साथ में एक चौथाई चम्मच काली मिर्च पाउडर ऐड किया है। एक चौथाई चम्मच यहाँ पे मैंने जीरा पाउडर ऐड किया है। आधी छोटी चम्मच चाट मसाला पाउडर ऐड किया है। साथ में आधी छोटी चम्मच अजवाइन ऐड की है, क्योंकि हमने नाश्ते में बेसन ऐड किया है तो अजवाइन से डाइजेशन बहुत अच्छा हो जाता है। आधी छोटी चम्मच सादा नमक ऐड किया है और आधी छोटी चम्मच से थोड़ा सा कम काला नमक ऐड किया है। नमक स्वाद अनुसार ऐड करें। एक मुट्ठी भर के हरा धनिया ऐड किया है जिसे मैंने छोटे टुकड़ों में कट करके डाला है। और अभी हम इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सब्जी आप अपने हिसाब से कोई भी एक्स्ट्रा ऐड कर सकते हैं, जैसे आप चाहें तो मटर ऐड कर सकते हैं, बीन्स, गाजर भी ऐड कर सकते हैं। मैंने इस नाश्ते को प्याज और टमाटर से ही बनाया है क्योंकि ये सब्जियां हमारे घर में हमेशा अवेलेबल होते हैं। तो यहाँ पे देखिए ये मिक्स हो चुके थे, तो इस टाइम पे मैंने एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर ऐड कर दिया है। इससे नाश्ते का कलर बहुत अच्छा आएगा। साथ में यहाँ पे मैं ऐड कर रही हूँ दो पिंच जितना सोडा। इससे नाश्ता बहुत फूला फूला बनेगा। तो यहाँ पे देखिए इन सब चीज़ों को मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है और ये हमारा मिश्रण रेडी हो चुका है। तो यहाँ पे इसे हमें बहुत पतला बिल्कुल भी नहीं करना है।
आप देख सकते हैं फ्रेंड, हमें इसे इतना ही गाढ़ा रखना है। और अभी हम नाश्ते को बनाने वाले हैं इस बाउल में और इसे हम स्टीम करने वाले हैं। तो उसके लिए इस बाउल में हम हल्का सा तेल इस तरह से लगा देंगे ताकि नाश्ता चिपके नहीं। तो यहाँ पे सारे बाउल में मैंने तेल लगा दिया है और अभी मैं इस बाउल में डाल रही हूँ इस नाश्ते के मिश्रण को। तो यहाँ पे आपको इस कटोरी को आधा ही भरना है, पूरा बिल्कुल भी नहीं भरना है। नाश्ता जब पकेगा तो फूल के ऊपर तक आ जाते हैं। तो यहाँ पे देखिए सारे बाउल रेडी है। तो अभी हम इसे करेंगे स्टीम। तो स्टीम करने के लिए मैंने इस तरह की एक छन्नी ली है जिसमें सारे बाउल को मैंने डाल दिया है। आप चाहें तो छोटी सी थाली भी ले सकते हैं, उसमें भी इस नाश्ते को डाल के स्टीम कर सकते हैं। और इसे स्टीम करने के लिए मैंने कढ़ाई में पानी डाल दिया था गर्म होने के लिए। पानी यहाँ पे उबल चुकी है तो बस इस छन्नी को मैंने इसके अंदर डाल दिया है। अच्छे से इसे ढक दे और 10 से 12 मिनट तक पकने दे। तो यहाँ पे जब तक नाश्ता पक रहा है तब तक हम लोग बना लेते हैं स्लरी। इससे हमारा नाश्ता कुरकुरा तो बनेगा ही, साथ में ऑयली भी नहीं होता है। तो यहाँ पे एक बाउल में मैंने ऐड किया है तीन बड़े चम्मच गेहूं का आटा, एक बड़ा चम्मच सफ़ेद तिल ऐड किया है, आधी छोटी चम्मच चिली फ्लेक्स ऐड की है। अगर चिली फ्लेक्स नहीं है तो आप मिर्ची पाउडर भी डाल सकते हैं। एक चौथाई चम्मच कलौंजी ऐड की है, साथ में थोड़ा सा हरा धनिया बारीक टुकड़ों में कटा हुआ ऐड किया है, साथ में दो पिंच जितना नमक ऐड कर दिया है। और अभी हम थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए इसका एक घोल रेडी कर लेंगे। इस घोल को हमें पतला ही बनाना है, बहुत ज़्यादा गाढ़ा बिल्कुल भी नहीं बनाना है। तो पहले थोड़ा पानी डाल के आप इसे मिक्स करें ताकि सारी गुठलियाँ निकल जाए। उसके बाद इसमें पानी डाल के आप इसे पतला कर ले। तो यहाँ पे देखिए ये सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो चुकी हैं और ये हमारा घोल रेडी हो चुका है। तो अभी हम रखते हैं इसे एक साइड पे और यहाँ पे नाश्ते को पकते हुए लगभग 12 मिनट हो चुके हैं। तो इसमें मैंने इस तरह से चाकू डाल के चेक किया और आप देख सकते हैं चाकू एकदम क्लीन निकला है, मतलब हमारा नाश्ता अच्छे से पक चुका है। तो इसे मैंने गैस स्टोव से उतार के रख दिया था बाहर ताकि ये ठंडा हो जाए। तो यहाँ पे देखिए नाश्ता ठंडा हो चुका है। तो बस हाथों से आप इस तरह से हल्का सा प्रेस करेंगे और नाश्ता आराम से बाहर आ जाता है। तो यहाँ पे देखिए ये नाश्ता हमारा रेडी हो चुका है। अगर आपको ऑयली खाना पसंद नहीं है तो आप इस नाश्ते को इसी तरह एंजॉय कर सकते हैं। ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं, साथ में हेल्दी भी है। और अगर आप इस नाश्ते को फ्राई खाना चाहते हैं, एकदम कुरकुरा बनाना चाहते हैं, तो उसके लिए यहाँ पे जो हमने स्लरी बनाई है उसमें नाश्ते को हम इस तरह से डिप कर लेंगे, चम्मच से इस तरह से उठाएंगे ताकि एक्स्ट्रा स्लरी निकल जाए और सीधे हम इसे तेल में डालेंगे। तो नाश्ते को फ्राई करने के लिए मैंने तेल डाल दिया था गर्म होने के लिए। तेल को आपको तेज़ गर्म करना है, कम गर्म तेल में आपको इस नाश्ते को बिल्कुल भी फ्राई नहीं करना है, नहीं तो आपका नाश्ता ऑयली हो सकता है। और एक एक करके सारे नाश्ते को मैंने डाल दिया है। नाश्ते को डालने के बाद हल्का सा तेल इस तरह से डालें ताकि स्लरी ऊपर से सेट हो जाए। तो यहाँ पे देखिए स्लरी सेट हो चुकी थी, नीचे से नाश्ता भी हल्का गोल्डन ब्राउन हो चुका था। तो मैंने नाश्ते को इस तरह से पलट दिया था और एक से दो बार पलटते हुए अच्छे से फ्राई कर लिया है। और ये हमारा नाश्ता फ्राई हो चुका है। तो बस इसे मैंने निकाल लिया है एक प्लेट में। तो यहाँ पे आप देख के समझ सकते हैं कि ये नाश्ता कितना ज़्यादा टेस्टी बना है, साथ में ये हेल्दी भी है।
तो जिस भी तरीके से आपको ये नाश्ता खाने का मन हो, बनाएं और खाएं और मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। रेसिपी पसंद आए तो चैनल को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा अपने फैमिली और फ्रेंड में शेयर भी कर दे। साथ में चैनल को बेल आइकन के साथ सब्सक्राइब कर लें ताकि मेरे आने वाले हर न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Thanks for watching.